Hello everyone, welcome to my channel. So guys, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ हलवाई स्टाइल खस्ता मटर कचौरी। ये कचौरी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होगी। मटर कचौरी सर्दियों की सबसे स्पेशल कचौरी है, जो कि सभी की फेवरेट होती है। इन सर्दियों में आप इस खस्ता मटर कचौरी को ज़रूर बनाइए। आओ चलो मटर कचौरी बनाना स्टार्ट करते हैं। खस्ता मटर कचौरी बनाने के लिए हम सबसे पहले मटर का एक मसाला तैयार करेंगे। इसके लिए हम सबसे पहले एक कटोरी हरे मटर लेंगे। इसी के साथ हम आठ दस लहसुन की कलियाँ लेंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। साथ ही हरी मिर्च लेंगे और एक छोटा टुकड़ा अदरक का लेंगे। इसके बाद हम एक मिक्सी का जार लेंगे, उसमें इन सारे इंग्रेडिएंट को डालकर दरदरा पीसेंगे। हमें ज़्यादा महीन पेस्ट नहीं बनाना है। गाइस देखिए, हमने इन सबको अच्छे से दरदरा पीस लिया है। इसके बाद हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें एक चम्मच साबुत धनिया डालेंगे। साथ ही हम दो चम्मच सौंफ डालेंगे और एक चम्मच साबुत जीरा डालेंगे। और हम इन्हें एक मिनट के लिए हल्का सा रोस्ट करेंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे। एक मिनट हो चुका है, मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। मसालों में से अच्छी सी खुशबू आने लग गई है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अब हम इन मसालों को मिक्सी के जार में डालकर दरदरा पीसेंगे। गाइस देखिए, हमने मसालों को दरदरा पीस लिया है। इसके बाद हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें दो चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल को हम थोड़ा गरम करेंगे। ऑयल गरम हो चुका है। इसके बाद हम आधा चम्मच जीरा डालेंगे, साथ ही इसमें चौथाई चम्मच अजवाइन डालेंगे। अजवाइन का फ्लेवर मटर की कचौरी में बहुत ही अच्छा आता है और एक पिंच हींग डालेंगे। साथ ही हम इसमें एक बारीक कटी हुई प्याज डालेंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। प्याज को हम दो मिनट के लिए सौटे करेंगे। प्याज सौटे हो चुकी हैं। अब हम इसमें चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालकर मिक्स करेंगे। अब हम इसमें मटर का दरदरा पेस्ट डालेंगे। गाइस, अब हम मटर को सौटे करेंगे जब तक कि मटर का पानी सूख ना जाए। गैस को हम मीडियम फ्लेम पर रखेंगे। दो तीन मिनट हो चुके हैं, मटर का पानी थोड़ा हल्का सा कम हो चुका है। अब हम इसमें दो चम्मच के करीब बेसन डालेंगे। बेसन को भी हम मटर के साथ अच्छे से भून लेंगे, जिससे कि जो पानी होगा वो भी सूख जाएगा।
दो मिनट हो चुके हैं, मटर और बेसन को हमने अच्छे से भून लिया है।
आधा चम्मच हम इसमें कसूरी मेथी डालेंगे, साथ ही आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच अमचूर पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे। साथ ही हम इसमें रोस्टेड मसाला डालेंगे जो कि हमने बनाया था।
अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे।
मसालों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। मटर का मसाला बनकर रेडी है। अब हम इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देंगे। अब हम कचौरी का आटा तैयार करेंगे। इसके लिए हम दो कप मैदा लेंगे और उसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे। इसी के साथ हम इसमें एक बड़ा चम्मच वेजिटेबल ऑयल डालेंगे और एक चम्मच अजवाइन डालेंगे। इन सबको हम हाथ से अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि मैदा में मोइन अच्छे से लग जाए।
गाइस देखिए, मोइन पूरी मैदा में अच्छे से लग गया है। आप इस तरह मुट्ठी बनाकर देख लीजिए। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। गाइस कचौरी का सॉफ्ट डो बनकर रेडी है। अब हम इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे।
10 मिनट हो चुके हैं, डो अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा पोर्शन लेंगे। इस पोर्शन को हम रोल करेंगे और इसमें से हम चार मीडियम साइज़ की लोइयाँ काट लेंगे। इस तरह की मैंने काटी है। इसके बाद हम एक एक करके सारी लोइयों को गोल कर लेंगे। गाइस, इसके बाद हम मटर का मसाला लेंगे। उसकी हम छोटी छोटी बॉल्स बना लेंगे, जिससे कि हमें कचौरी में भरने में आसानी होगी। इस तरह हम मटर के मसाले की बॉल्स बना लेंगे। इसके बाद हम एक लोई लेंगे, उसे दोनों हाथों की उंगलियों से दबा दबा कर चौड़ा कर लेंगे। फिर हम इसके अंदर एक मटर की बॉल रखेंगे, इसे चारों तरफ़ से बंद कर देंगे और एक्स्ट्रा जो मैदा है वो निकाल देंगे।
इस तरह एक एक कर कर सारी कचौरियों को हम फिल कर लेंगे। इसके बाद हम बोर्ड पर थोड़ा सा ऑयल अप्लाई करेंगे।
फिर हम एक कचौरी की लोई लेंगे, उसे हथेली से हल्के हाथ से प्रेस करेंगे, जिस तरह की मैं कर रही हूँ। इस तरह हम सारी कचौरियाँ बना लेंगे।
इसके बाद हम एक कढ़ाई में ऑयल गरम करेंगे। ऑयल को हम मीडियम लो गरम करेंगे और गैस का फ्लेम हम लो ही रखेंगे। ऑयल हल्का गरम हो चुका है। अब हम इसमें एक एक कर कर कचौरियाँ डालेंगे। गाइस, आप अपनी कढ़ाई के साइज़ के अकॉर्डिंग कचौरियाँ डालें। अगर आप ज़्यादा कचौरियाँ डाल दोगे तो कचौरियाँ फूलेंगी नहीं। कचौरियों को हम तीन चार मिनट एक तरफ से सिकने देंगे। कचौरियों को हम बीच बीच में घुमाते रहेंगे। तीन चार मिनट हो चुकी हैं, कचौरी नीचे से अच्छे से सिक चुकी हैं। अब हम इनको पलट देंगे और दूसरी तरफ से सेकेंगे। गाइस, सात आठ मिनट हो चुके हैं, कचौरियाँ दोनों तरफ से अच्छे से सिक चुकी हैं और क्रिस्पी और करारी हो गई हैं। अब हम इनको एक प्लेट पर निकालेंगे। हलवाई स्टाइल मटर की खस्ता कचौरी बनकर रेडी है। आप इन कचौरियों को कड़ी, आलू की सब्जी या चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। गाइस, आप भी इन सर्दियों में इस मटर की कचौरी को ज़रूर ट्राई कीजिए और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर। आप मुझे फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगली मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ।